Hello friends, welcome YouTube channel में आपका स्वागत है। फिर से मैं एक नई वीडियो के साथ आ चुके हैं, अपडेट के साथ आ चुके हैं। आज की जो वीडियो होगी आपके लिए बहुत ही प्यारी सी अपडेट लेकर आ चुका हूँ, यानी कि ESIC की आपकी जो वैकेंसी है उसके बारे में आपको जानकारी देने वाला हूँ। जैसा कि आप सभी को पता है, 7 जुलाई को आपका जो ESIC का जो एग्जाम है वो यहाँ पर कम्प्लीटली करवाया जा चुका है। यानी कि ESIC का आपका जो नर्सिंग ऑफिसर का जो रिक्रूटमेंट था, जिसका ऑफलाइन माध्यम से आपका जो एग्जाम था वो यहाँ पर कंप्लीट करवाया गया है। सभी को पता ही होगा, OMR सीट के ऊपर आपका जो एग्जाम है वो कंप्लीटेड किया गया है। आज की इस वीडियो के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट चर्चा करेंगे वो करेंगे इसकी जो कट ऑफ है, उस कट ऑफ के बारे में आपको थोड़ी अपडेट दूंगा, साथ में बताऊंगा कि लेवल कैसा रहा। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपकी ये रहेगी कि जो ESIC का जो पेपर था उसका आपका लेवल कैसा रहा, ये आपके लिए ही शानदार ही अपॉर्चुनिटी रहेगी। तो आप सभी को पता है इस चैनल के माध्यम से आपको जितनी भी अपडेट मिलती हैं सारी, चाहे वो ESIC की हो, चाहे किसी भी फील्ड से या फिर किसी भी डिपार्टमेंट से आपको नर्सिंग से रिलेटेड अगर कोई अपडेट आती है तो आपको सारी इस चैनल के माध्यम से आपको टाइम से मैं प्रोवाइड करवाने की पूरी पूरी कोशिश करता हूं। तो सभी साथियों से मेरा एक निवेदन रहेगा कि जो भी मेरे प्यारे साथी इस चैनल के साथ नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में आपको बेल आइकन को ऑन कर लेना है जिससे आपको सारी अपडेट यहाँ पर प्रोवाइड करवाती रहेंगी। बात करेंगे इसके रिजल्ट के बारे में कि इसका फाइनल रिजल्ट है वो कब तक आएगा, उसके बारे में भी आपको यहाँ पर जो डिस्कस करके अभी सभी के साथ आपको शेयर करने वाला हूँ। सबसे पहले बात करेंगे ESIC का जो पेपर का लेवल है उस लेवल के बारे में डिस्कस करेंगे, कैसा लेवल रहा, किस प्रकार का आपका लेवल रहा है। ज़्यादातर सभी कैंडिडेटों ने यानी कि आपको इस वैकेंसी यानी कि ESIC की जो भर्ती थी इसके अंदर लगभग 3 लाख जो कैंडिडेट थे वो यहाँ पर क्या किए गए थे, एग्जाम एप्लीकेशन फॉर्म भरे थे, जिसके अंदर आपको लगभग दो सत्तर के आसपास या फिर दो पिचा दो सत्तर से लेकर दो सौ पिचासी के आसपास, दो पिचासी के आसपास आपके जो कैंडिडेट हैं वो यहाँ पर क्या किए हैं, एग्जाम को दिए हैं। लगभग यहाँ पर 10 या 15 हज़ार जो कैंडिडेट्स हैं उनकी आपकी एब्सेंट रही है। तो ये तो होगी इसमें एब्सेंट्स की बात। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें लेवल के बारे में डिस्कस करेंगे कि इस वैकेंसी का जो लेवल है वो आपका किस प्रकार का रहा है। तो आप सभी को पता होगा पेपर आपका बहुत ही हाई लेवल का यहाँ पर रहा है, ये बिल्कुल भी चीज़ें नहीं नकारी जा सकती, बिल्कुल भी यहाँ पर डिक्लाइन नहीं किया जा सकता कि आपका पेपर किस प्रकार का रहा है। तो बहुत ही हाई लेवल का आपका पेपर रहा है, बिल्कुल हार्ड। अगर मैं बात करूँ आपको शॉर्ट शब्दों में अगर आपके पास बात करके बताऊँ तो हार्ड लेवल का आपका पेपर रहेगा। और हार्ड लेवल का अगर आपका पेपर रहा है तो कट ऑफ पर आपका बहुत ही अच्छा खासा यहाँ पर क्या पड़ेगा, असर पड़ने वाला है इस पेपर का। बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं, जो पहले की जो ESIC की वैकेंसी थी उस पेपर के अंदर और 7 जुलाई को जो पेपर करवाया गया था इस पेपर के अंदर काफ़ी सारा डिफरेंस यहाँ पर निकाला गया है और बहुत ही सबसे अपॉर्चुनिटी बहुत ही हार्ड लेवल का आपका पेपर रहा है। तो कट ऑफ के अंदर आपका 100% यहाँ पर क्या रहेगा, प्रभाव रहेगा। तो कट ऑफ के बारे में भी आपको थोड़ा सा अपडेट दूंगा कि क्या आपके यहाँ पर आइडिया लगाया या एक्सपेक्टेड चीज़ यहाँ पर क्या लगाई जा सकती है। रिजल्ट के बारे में चर्चा करें तो रिजल्ट आपका बहुत ही जल्द आपको देखने को मिलेगा, यानी कि लगभग 20 दिन के आसपास आपका जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर हो सकता है। ठीक है, इसके अंदर कितनी मिनिमम क्वालिफाइंग मार्किंग है सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। कब तक इस, इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म तो कम्प्लीटली हो चुके हैं, दोबारा से नहीं भरे जाएंगे। एग्जाम भी यहाँ पर हो चुका है। सबसे इंपॉर्टेंट बात करेंगे इसके रिजल्ट के बारे में कि इसका रिजल्ट है वो आपका कब तक आने वाला है। दूसरी चीज़ क्वालिफाइंग मार्किंग क्या रहेगी। सभी कैंडिडेट ये बोल रहे थे कि सर क्वालिफाइंग मार्किंग के बारे में बता दीजिए, तो इसकी क्वालिफाइंग मार्किंग के बारे में भी आप सभी को यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो रिजल्ट आपके विद इन वन मंथ के अंदर आपका जो रिजल्ट है वो आपको देखने को मिल जाएगा। स्कोर कार्ड आपके पहले आ जाएंगे कि आंसर की भी आपको देखने को मिल सकती है। इस बार आपकी UPPSC ESIC की आंसर की आपको यहाँ पर जरूर से देखने को मिलेगी और आंसर की आपकी बहुत ही जल्द यहाँ पर रिलीज करवाई जाएगी। ठीक है, बात करेंगे कट ऑफ के बारे में, जो कि आप सभी के लिए बड़ी ही इंटरेस्टिंग चीज़ यहाँ पर रही है इसके अंदर कट ऑफ के बारे में। तो अगर मैं आपको सभी को यहाँ पर कट ऑफ के बारे में डिस्कस करके बताऊं तो कट ऑफ आपकी डिक्रीज रहेगी। बिल्कुल ये बिल्कुल सही बात है, आपकी कट ऑफ क्या रहेगी, डिक्रीज रहेगी, यानी कि आपकी कट ऑफ यहाँ पर हाई नहीं होने वाली है। जिस प्रकार का जो लेवल रहा है पेपर का, तो पेपर का लेवल आपका बहुत ही हार्ड यहाँ पर देखने को मिला है और हार्ड पेपर के लेवल होने की वजह से आपको यहाँ पर जो कट ऑफ है वो भी आपको बहुत ही डाउन देखने को मिलेगी। ठीक है, कट ऑफ आपकी बहुत डाउन रहने वाली है, इसमें कोई भी इश्यूज नहीं है। आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ रहेगा कि आपकी डिटेल वीडियो आपके पास सबसे पहले लाने की कोशिश करूंगा। आज शाम तक आपको यहाँ पर कट ऑफ के बारे में जो डिटेल वीडियो है उसके बारे में आपको डिस्कस करेंगे। ठीक है, कि जो ESIC की जो एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ है वो आपकी क्या रहने वाली है, उस चीज़ के बारे में आज शाम को आपको डिटेल में चर्चा करने वाला हूँ। कंप्लीटली इन्फॉर्मेशन आप सभी को यहाँ पर देने वाला हूँ कि क्या इसकी कट ऑफ रहेगी। सबसे इंपॉर्टेंट अलग अलग कैटेगरी के बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे कि अलग अलग कैटेगरी की आपकी अलग अलग जो पोस्ट है वो आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, बाकी लेवल आप सभी को पता ही है। साथ में अगर किसी कैंडिडेट को कोई कंफ्यूज है कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट कर दीजिएगा। कट ऑफ डिटेल आपके पास बहुत ही जल्द आने वाली है। ठीक है, इसके अंदर आपको देख लीजिएगा यूपीपीएससी अगर इस बार करवा रही है आप सभी को पता ही है, तो आंसर की भी आपको देखने को मिलेगी। आंसर की के बाद में स्कोर कार्ड भी आ सकते हैं, साथ में आपका रिजल्ट भी यहाँ पर डिक्लेयर किया जाएगा। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, पेपर के अंदर कोई भी यहाँ पर ऐसी दखल अंदाजी नहीं हुई है कि पेपर आपका दोबारा होगा। कुछ कुछ जो साथी हैं वो ये भी बता रहे थे कि पेपर लीक का मामला है, लेकिन यहाँ पर इस बार सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं, इस बार यूपीपीएससी की वजह से कोई भी लीक का मामला नहीं है। ये बिल्कुल भी फेक न्यूज़ है जो भी यहाँ पर फैलाई जा रही है कि जो पेपर का मामला है वो लीक हुआ है, लेकिन यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं हुआ है। सौ परसेंट आपका पेपर बिल्कुल जेन्युइन तरीके से करवा कंडक्ट करवाया गया था। यहाँ पर कोई भी ऐसी धोखाधड़ी कैंडिडेटों के साथ बिल्कुल भी नहीं हुई है। तो अब जो फाइनली जो आपका रिजल्ट का वेट है वो आप कर, करते रहिएगा। जैसे आपको इन्फॉर्मेशन मिलती है, जैसे ही कोई अपडेट आती है रिजल्ट से रिलेटेड, तो आप सभी को मैं बिल्कुल सबसे पहले प्रोवाइड करवाने की कोशिश करूंगा। ऑल ओवर इंडिया के जो कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसीज को अप्लाई किए थे, आप सभी को पता ही होगा। पूरे ऑल ओवर इंडिया के अंदर इसके एग्जाम सेंटर आपके दिए गए थे। ठीक है, यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट अलग अलग सीरीज के अंदर आपका पेपर था, इसलिए यहाँ पर पेपर लीक के मामला आपको बहुत कम है, ठीक है। और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं आपको कि इसके अंदर जो आपका पेपर है वो ओ एम आर सीट के ऊपर करवाया गया था, यहाँ पर सी बी टी एग्जाम के ऊपर नहीं था। रिजल्ट का वेट करें, वन मंथ के अंदर रिजल्ट आएगा। बिल्कुल आप सभी को बिल्कुल सबसे पहले इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करवाने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। जैसा कि आप सभी को पता है, जितनी भी कोई भी अगर वैकेंसी आती है तो उसकी स्टार्टिंग से लेकर, ठीक है, यानी कि इस चैनल के माध्यम से अगर कोई भी वैकेंसी आती है उसकी स्टार्टिंग से लेकर और उसकी एंडिंग तक, ठीक है, यानी कि स्टार्टिंग से लेकर और उसकी एंडिंग तक आपको completely one by one admit card यानी कि एप्लीकेशन फॉर्म भरने से लेकर और उसका जो फाइनल रिजल्ट तक ना आ जाए तब तक आप सभी को रेगुलरली अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी और मिलती रहती हैं, चाहे वो किसी भी डिपार्टमेंट के अंदर और कैसी भी वैकेंसी हो, ठीक है। तो आप सभी से सिर्फ एक निवेदन रहेगा कि जो भी प्यारे साथी हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, जिससे आपको सारी अपडेट यहाँ पर मिलती रहेंगी। आपके पास सारी नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहेंगे कि यहाँ पर क्या क्या अपडेट है वो आपको करवाई गई है। नर्सिंग से रिलेटेड ऑल ओवर इंडिया की सारी अपडेट आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाकी आपको मिलता हूँ कोई नई अपडेट के साथ, तब तक थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय ना आ जाए तब तक आप सभी को रेगुलरली अपडेट आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी और मिलती रहती हैं, चाहे वो किसी भी डिपार्टमेंट के अंदर और कैसी भी वैकेंसी हो, ठीक है। तो आप सभी से सिर्फ एक निवेदन रहेगा कि जो भी प्यारे साथी हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, जिससे आपको सारी अपडेट यहाँ पर मिलती रहेंगी। आपके पास सारी नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलते रहेंगे कि यहाँ पर क्या क्या अपडेट है वो आपको करवाई गई है। नर्सिंग से रिलेटेड ऑल ओवर इंडिया की सारी अपडेट आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाकी आपको मिलता हूँ कोई नई अपडेट के साथ, तब तक थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय।